दोस्तों कैसे हो आप सब, आपका भाई हाजिर हो चुका है और एक न्यू रिक्वायरमेंट का अपडेट्स के साथ। आज का जो हमारा जो रिक्वायरमेंट का अपडेट्स निकल कर है सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट से निकल कर आ रहा है। काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे रिक्वायरमेंट निकला हुआ है। इसका फुल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और इसका क्या अप्लाई करने का प्रोसेस रखा गया है, हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इस तरह के latest technical job notification, technical latest study material और interview tips आपका भाई आपके लिए इस चैनल पर अपडेट्स करता रहता है। तो पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का बात कर लेते हैं। इसका भी जो रिक्वायरमेंट निकला हुआ है ITI, Diploma और बी बीटेक कैंडिडेट के लिए यहाँ पे रिक्वायरमेंट निकला हुआ है। ऑल इंडिया कैंडिडेट इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रहने वाले हैं। अगर आप हमारा telegram चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे भी मैं Technical Study material के साथ साथ interview tips अपडेट करता रहता हूँ। जैसे कि मैं अभी सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट का ऑफिशियल वेबसाइट में हूँ, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन कर लेना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको एक करियर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको डायरेक्ट करियर वाले टैब के ऊपर में क्लिक कर देना है। जैसे आप करियर वाले टैब के ऊपर में क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। इसका भी जो रिसेंट जो रिक्वायरमेंट निकला वो आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको रिक्वायरमेंट फॉर एडवर्टाइजमेंट देखने को मिल जाएगा। आपको क्या करना है, इसका एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड कर लेना है। जैसे कि मैं अभी सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो जारी किया गया मैं अभी वहाँ पे हूँ। यहाँ पे आपको एडवर्टाइजमेंट नंबर भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अभी रिक्वायरमेंट क्या क्या निकला हुआ है आपको देखने को मिलेगा। ये जो रिक्वायरमेंट का जो नोटिफिकेशन जारी किया गया ये शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसका जब फुल नोटिफिकेशन आएगा वहाँ पे उसका सारा डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन में क्या क्या यहाँ पे दिया गया है, जैसे कि यहाँ पे पहले ऑफिसर ग्रेड वन का रिक्वायरमेंट है, engineering officer grade, total vacancy यहाँ पे ट्वेंटी वैकेंसी है और जो आपका जो लेवल रहेगा लेवल सेवन रहेगा। और यहाँ पे इसका जो सैलरी पैकेज रखा गया फोर्टी फोर थाउजेंड से इसका जो बेसिक सैलरी स्टार्ट होने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पे साइंटिफिक इंजीनियरिंग असिस्टेंट का रिक्वायरमेंट है। टोटल यहाँ पे सेवन वैकेंसी है। जनरल कैंडिडेट के लिए सिक्स और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए एक वैकेंसी रखा गया है। यहाँ पे आपका जो लेवल रहेगा लेवल सिक्स रहेगा और यहाँ पे सैलरी जो रहेगा आपका थर्टी फाइव थाउजेंड यहाँ पे आपका सैलरी रहने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पे ITI कैंडिडेट का बात करें तो टेक्निकल ग्रेड वन का यहाँ पे जो वैकेंसी है टोटल यहाँ पे फिफ्टीन वैकेंसी है और आपका यहाँ पे जो लेवल रहेगा लेवल टू रहेगा। सैलरी आपका बेसिक यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड से स्टार्ट होने वाला है। ये जो टेक्नीशियन ग्रेड वन में इसको ITI कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। साइंटिफिक इंजीनियरिंग असिस्टेंट के लिए यहाँ पे Diploma कैंडिडेट अप्लाई करेंगे और यहाँ पे जो ऑफिसर ग्रेड वन जो है इसको बीटेक कैंडिडेट इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे असिस्टेंट ग्रेड टू का यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिल रहा है। यहाँ पे टोटल सिक्सटीन वैकेंसी रखा गया है और यहाँ पे आपको पोस्ट वाइज जैसे कि जनरल कैंडिडेट के लिए सात, ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए वन, एस सी कैंडिडेट के लिए तीन और O B C non creamy layer के लिए यहाँ पे फाइव वैकेंसी रखा गया है। यहाँ पे जो आपका लेवल रहेगा लेवल फोर रहेगा और सैलरी आपका जो रहेगा यहाँ पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से यहाँ पे आपका स्टार्टिंग होने वाला है। यहाँ पे M T S grade one का भी आपको देखने को मिल जाएगा, जो टेंथ कैंडिडेट अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रहेंगे। टोटल वैकेंसी यहाँ पे सेवन है और यहाँ पे जो आपका लेवल रहेगा लेवल वन रहेगा और एटीन थाउजेंड यहाँ पे आपका सैलरी जो रहेगा बेसिक। यहाँ पे ब्रांच वाइज वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। ब्रांच का बात करें तो यहाँ पे electrical, electronics, कम्युनिकेशन, mechanical और सिविल। और यहाँ पे जो सीरियल नंबर टू में यहाँ पे केमिस्ट्री, Electrical, सिविल, Mechanical वाले अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रहेंगे। हालांकि यहाँ पे शॉर्ट नोटिफिकेशन में और ज़्यादा कुछ यहाँ पे डिटेल्स नहीं दिया गया है। जब इसका फुल नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा उसमें और क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इसका क्या सिलेक्शन प्रोसीजर और इसका क्या सिलेबस रखा गया है, वहाँ पे उसका सारा डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। इसका जैसे ही जब फुल नोटिफिकेशन आता है तो उसके ऊपर ही मैं एक डिटेल्स वीडियो बना दूंगा। यहाँ पे अप्लाई करने का डेट का बात करें तो यहाँ पे एक नवंबर से इसका ऑनलाइन स्टार्ट होने वाला है और लास्ट डेट जो रखा गया है ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को इसका लास्ट डेट रखा गया है। तो इसका जो अप्लाई करने का लिंक, इसका ऑफिशियल वेबसाइट का यहाँ पे लिंक दिया गया है। जब इसका ऑनलाइन स्टार्ट होगा, इसका कैसे अप्लाई करना है उसके ऊपर ही मैं एक फुल वीडियो बना दूंगा। तो आशा करता हूँ मेरा इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपको इस वैकेंसी को लेके कोई भी डाउट है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपको यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हेल्प किया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, थैंक यू।